तो अब ये कल एक बड़ा इसके ऊपर अब कुछ खेला होगा नहीं होगा, क्या नीतीश कुमार एक बार फिर आसानी से मुख्यमंत्री बने रह जाएंगे, ये सब सवाल जो हैं इनका कल जवाब मिल जाएगा। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस पर राजीव रंजन साहब जुड़ रहे हैं, प्रवक्ता हैं JDU के। हमारे साथ प्रोफेसर अनवर पाशा साहब जुड़ रहे हैं, RJD के प्रवक्ता हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। लेकिन उससे पहले जरा JDU की तरफ से क्या बयान आया वो भी आपको जरा सुनवा देते हैं।
रहेंगे, हमारे संपर्क में है, हमारे संपर्क में है, मेरे संपर्क, हाँ हाँ, डे, डेरा पर है। अरे चलिए ना, सुबह रहेगी वो। अरे अरे कहाँ कौन है? कल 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 सरकार बनेगी, इसमें दो मत नहीं है। कोई खेला नहीं, कोई खेला नहीं, कोई खेला नहीं है। अरे नहीं चलेगा। हाँ, दो तीन दो तीन दो तीन आदमी, दो तीन आदमी, हाँ दो तीन।
खेला होगा, आप लोग के समझ में आ ही रहा चीजें। कोई कुछ लोग भोज में नहीं जा रहे हैं, कहीं कुछ जा नहीं रहे हैं, तो कल आप देख लेंगे क्या होगा। सच्चाई की जीत होगी, न्याय की जीत होगी, गलत प्रक्रिया जो अपनाई गई है उसके खिलाफ की जीत होगी।
राजीव रंजन साहब, खेला होगा खेला होगा बार बार कह रहा है विपक्ष। आपके तीन एम एल ए बताया जा रहा है पहुंचे नहीं JDU के वहां पर, BJP के भी दो एम एल ए नदारद हैं, तो क्या धड़कनें बढ़ी हुई हैं आज रात?
देखिए, जब ये पोस्ट फ्लोर टेस्ट जब आप एनालिसिस के लिए बैठेंगे तो फिर यही बात कहने वाले लोग कल मातम कुर्सी में होंगे। परिणाम को लेकर के उन्हें भी पता है जो ख्याली पुलाव पका रहे हैं, और हमें भी पता है परिणाम क्या होना है। उनको अपनी संख्या का पता है, हमें भी अपनी संख्या का पता है। हम आश्वस्त हैं, कहीं कोई दुविधा नहीं है। डर अगर इनके अंदर नहीं होता तो हैदराबाद जाने की जरूरत नहीं होती, विधायकों को तेजस्वी जी के निवास में कैद नहीं किया गया होता। हमारे विधायक तो आजाद हैं, और जिन तीन विधायकों को लेकर के आज शिगुफे, अफवाह, कयास, अटकलबाजियां, वो पहले से ही पार्टी के नेताओं के संपर्क में रहे हैं। उन्होंने अनुमति लेकर कुछ आवश्यक कार्यों के लिए बाहर जाने का फैसला किया था।
पर रंजन साहब, अगर उनके ऊपर आप आरोप लगाते हैं कि देखिए तेजस्वी यादव डरे हुए हैं, अपने घर में सारे विधायकों को रुकाए हुए हैं, कांग्रेस अपने विधायकों को हैदराबाद भेज रही है, आपने भी दो दिन का नाम तो BJP कुछ भी दे दे उसको कि विधायकों की ट्रेनिंग के लिए उनको लेके जा रहे हैं, डर तो कहीं BJP को भी है, बसों में बैठाकर अपने सारे विधायकों को ले गए बोधगया।
समय पर वो सारे लोग रहे। देखिए अंकित जी, जनता दल यूनाइटेड की ओर से तो ऐसी कोई कवायद नहीं हुई और भारतीय जनता पार्टी का एक कैलेंडर होता है उनके एक्टिविटीज, जिसमें सारे कार्यक्रम बदस्तूर चलते रहते हैं। उनके कैलेंडर के हिसाब से वो शिविर की तारीख थी और वो आश्वस्त है।
जी
इस अलायंस में ये नेचुरल अलायंस है, कहीं कोई कठिनाई नहीं है। हमारे एम एल ए ये भी जानते हैं कि वो डूबती नाव पर कोई इधर से उधर नहीं जाना चाहेगा। जीत के लिए भी हम आश्वस्त हैं, चालीस सीटों के लिए।
नहीं, ये तो बात आपने बिल्कुल बढ़िया कही कि डूबती नाव पे नहीं जाना चाहता। शायद इसी बात को, जो नेचुरल अलायंस को, मौका परस्ती को नेचुरल अलायंस का नाम देकर आप भी अब इस तरफ आ गए, क्योंकि आपको ही पता है कि शायद मोदी जी के साथ ही आने में फायदा होगा। लेकिन पाशा साहब, खेले की बात तो बार बार कर रहा है कांग्रेस और RJD, अपने खुद के विधायकों को आपको एक साथ इकट्ठा रखना पड़ रहा है, कांग्रेस को हैदराबाद भेजना पड़ रहा है, तो खेला किस तरफ होगा?
जी
आपकी तरफ तो कहीं खेला नहीं हो रहा है।
देखिए अंकित जी, आ, खेला कैसा हो रहा है, कौन कर रहा है, ये आपको चेहरे से मालूम पड़ रहा है। अभी आपने चेहरे का रुख देखा, रूप देखा। विजय चौधरी जी के घर पे भी जो संवाददाता से बात कर रहे थे विधायकों की अनुपस्थिति के बारे में, तो उनके चेहरे पर भी जो कुछ था भाव वो आपने पढ़ दिया होगा। तो कौन भाव इस, इस तरह के भाव से किसके बारे में क्या स्थिति है किसकी, वो साफ हो जाती है। असल में फ्लोर पे जो कल टेस्ट होगा या उसमें जो कुछ भी होगा वो बिल्कुल साफ है सामने, बिल्कुल वो बिल्कुल साफ है कि ये जो लड़ाई है ये लोकतंत्र की रक्षा की लड़ाई है, संविधान की रक्षा की लड़ाई है, नैतिकता की भी लड़ाई है, विचारधारा को भी कायम रखने की लड़ाई है। क्योंकि जो परिस्थितियां आज बन गई हैं उसमें जिस तरह से अनैतिक रूप से JDU को तोड़ करके भाजपा ने अपने साथ लाने की कोशिश की और उसमें कामयाब रहे उनको तोड़ने में, वहां ये बता रहे हैं ना स्वाभाविक ये गठबंधन है। ये विचारों के स्तर पर आर एस एस से BJP से आ, क्या संबंध है नीतीश जी के विचार का, नीतीश जी के विचारधारा?
पर पाशा साहब, ये क्या अनैतिक और इस तरह की बातें आप भी कर रहे हैं? कुछ दिन पहले जब नीतीश कुमार BJP को छोड़ के आपके साथ आए थे, वो नैतिक था, वो बिल्कुल ठीक था।
देखिए ऐसा है, ऐसा है कि हम हम तो सामाजिक तो
अब वो वापस चले गए तो वो अनैतिक हो गया, वो वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट हो गया, वो अब राजनीति की, लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई हो गई।
न, ये अंकित जी, हम तो सामाजिक जो न्याय है उसकी राह पर चल रहे हैं, जो समाजवाद की विचारधारा है उसकी राह पर चल रहे हैं। नीतीश जी उस विचारधारा का हिस्सा रहे, वो टूट कर गए थे और जब वहां से टूट करके आए, वो जब वहां उनकी पार्टी टूटने लगी तो वहां से जब आए तो उस वक्त हमने उनको स्वीकार किया, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि हम उनको मानते रहे हैं अब तक कि वो उस विचारधारा से जुड़े हुए रहे।
हम्म
लेकिन अभी जो घटना हुई है उससे जिस तरह का नैतिक हरास हुआ है नीतीश कुमार जी का भी और उनके उनकी पार्टी के तमाम एम एल ए में एक एक, एक विरोध तो है।
हम्म
एक वहां
तो कल अगर नीतीश कुमार वापस आ जाएंगे तो आप फिर मान जाएंगे, फिर कहेंगे ये जो सामाजिक लड़ाई है वो वापस आ गए?
ये ये तो समय बताएगा, ये ये समय बताएगा कि नीतीश कुमार जी आएंगे तो उस समय उनके साथ क्या सुलूक होगा, या जहां गए हैं उनका उनका सुलूक क्या उनके साथ होगा वहां पे कल होकर के।
ठीक है, तो राजीव रंजन साहब, कितने आश्वस्त हैं आप कि कल नीतीश कुमार के नेतृत्व में एक बार फिर से सरकार सुरक्षित तौर पर बनती आपको दिखाई पड़ रही है?
तो देखिए
सौ फीसदी कहीं कोई दुविधा नहीं, कहीं कोई असमंजस नहीं। और चेहरे पढ़ने की अगर कवायद में है अनवर पाशा साहब, तो अपने नेताओं के चेहरे पढ़ लीजिए। विजय चौधरी जी के चेहरे पर आत्मविश्वास था जिसको आप पता नहीं क्या पढ़ रहे थे। मैं नहीं जानता हूँ चेहरों को पढ़ने के लिए अलग अलग तरीके के नजर की जरूरत होती होगी। सब लोग समझ जाते हैं सच क्या है, और सच आपको भी पता है। क्यों डरे हुए हैं आपके लोग, हैदराबाद क्यों जा रहे हैं, क्यों तेजस्वी जी के घर पर बैठे हुए हैं, हमारे एम एल ए तो घूम रहे हैं। देखिए, सवाल वो नहीं है। और ये नैतिकता की परिभाषा नीतीश कुमार जी एन डी ए के लंबे दौर में, अगर पिछले कुछ वर्षों में अगर देखा जाए, एन डी ए से अलग होना, जाना और आना, लेकिन एन डी ए के साथ काफी लंबा दौर अटल जी से लेकर काफी लंबे समय तक वो एन डी ए का हिस्सा रहे।
जी
और एक सवाल है, मैं इस पर नहीं जाऊंगा कि किस बात को कब क्या कहना चाहिए, ये तो समय बताएगा।
सर देखिए, जी जी
RJD को अभी जो कुछ कहना है वो कह सकते हैं, लेकिन सरकार चलाने के लिए भी चलाने का चरित्र विकसित करना होगा। अगर केवल स्थानांतरण, पदस्थापन और मंत्रियों के जो स्वेच्छाचारिता के जो किस्से हैं कि कोई सनातन पर बोल रहा है, कोई विभागीय मंत्री से लड़ रहा है, सरकार चलाना और जनता से किए वायदों को पूरा उतारना, ये बेहद अहम है।
रंजन साहब, अब ये तो ये तो अब कल की बात हो गई, आज की बात तो ये अब कल की बात ये होगी कि आपकी सरकार दोबारा कैसे बनती है, कितनी आसानी से आप ये नंबर्स हासिल कर पाते हैं। लेकिन बात तो ये है कि बिहार की जनता को तय करना है कि क्या उनको अभी भी अपने भविष्य की जो स्टीयरिंग है वो एक ऐसे ड्राइवर को देनी है जो पता नहीं बात बात पे गाड़ी अपनी बदलते रहते हैं, या फिर ऐसे लोगों के हाथ में देनी है जो कम से कम उनको जो कहे पांच साल तक उसको निभाते हुए नजर आए। अब ये बिहार की जनता को दो हज़ार चौदह में और उसके बाद दो हज़ार चौबीस में माफ कीजिएगा और उसके बाद दो हज़ार पच्चीस में तय करना है। आप दोनों को हमारी शुभकामनाएं। कल फ्लोर टेस्ट है, कल आप लोगों के एम एल ए तय करेंगे कि ऊंट किस करवट बैठता है।